दोस्तों किसी ने क्या कमाल की बात कही है कि दुनिया तभी आपकी इज़ित करेगी जब आप पुद अपनी इज़ित करेगे आपको कभी भी किसी भी टाइम अपने आदो सम्मान से समझाओता नहीं करना चाहिए दोस्तों जिन्दगी जीने का तरीका सबका अलग अलग होता है लेकिन उनका रवय या उनकी परसनलिटी को दिखाता है एटिट्यूट में रहोगे तो दुनिया अपनी अवकात में रहेगी वरना ये दुनिया आपको जीने नहीं देगी और हमेशा आपको पोपट बनाती रहेगी दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एटिट्यूट्स जो दिल और दिमाग को हिला कर रख देगा और आपको पोपट होने से बचा लेगा तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं खौब फैला देना नाम का कोई पूछे तो कह देना वक्त लौटाया महाकाल का पाप के सामने अयासी और हमारे सामने बदमासी बेटा भोल कर कभी मत करना सोने के जेवर और हमा और सुन बेटा थोड़ा हट के रहना वरना ठोकने का जिगर भी रखते हैं किसी ने मुझसे कहा इतने खुपसूरत नहीं हो तुम मैंने कहा महाकाल के वक्त खुंखार ही अच्छे लगते हैं फेस्बूप को लड़किया जितना एटिटूट दिखाती है ना उससे ज़्या जादा खुपसूरत लड़किया तो हमारे खेत में गेहूं काटने आती हैं बेमतलब की दुनिये का किसा ख़तम अब जैसी दुनिया वैसे हम सफाई देने में अपना समय बरबाद मत करिये लोग के वल वही सुनते हैं जो सुनना चाहते हैं फसंद आया तो दिल में नहीं दो दिमाग में भी नहीं या समाज तुझे से नहीं मेरी अकर से जलता है मैं मनाओ फिर से तुम रूट जाओ इस तुम भाड़ में जाओ इतना अमीन नहीं कि सब कुछ खरीद लो लेकिन इतना गरीब भी नहीं कि खुद बिक जाओ लोगों को गोली की तरह लगती हैं बाते मेरी मतलब निसाना बहुत अच्छा है अच्छा हूँ तो अच्छा ही रहने दो बुरा बन गया तो जहलने की अवकात नहीं तुमारी पहचान क्या होती है ये दुनिया को हम बताएंगे बिना नाम आये थे पर बिना नाम की ये नहीं जाएंगे जजबा रखो सच और जोट को परकने का कानों में जहर घोलना तो सामने का हमारी अफवा के धुएं वहीं से उठते हैं जहां हमारे नाम से आग लग जाती है तुम अगर सोचते हो कि मैं बुरा हूँ तो तुम गलास सोचते हो क्योंकि मैं बहुत बुरा हूँ मेरी नर्मी को मेरी कमजोरी मत समझना मैं सर जुका के चलता हूँ तो सिर्फ खुदा के डर्स जिसको जो कहना है कहने दो अपना क्या जाता है वक्त वक्त की बात है और वक्त सब का आता है हमारी ताकत का अंदाजा हमारे जोर से नहीं दुसमन के सोर से पता चलता है मैं कभी लोगों का अपमान नहीं करता मैं केवल उन्हें बताता हूँ क्यों वे क्या है बहले ही आज तकलीफ बड़ी है पर कल काम्याभी उससे भी बड़ी होगी चलो आज फिर थोड़ा मुस्कुराया जाए बिना माचिस के कुछ लोगों को जलाया जाए दोस्तों आपको यह एटिट्यूद को और कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएगा और आप भी ऐसे अपने एटिट्यूद बरकरार लखे नहीं दुनिया आपको हमेशा पोपट बनाती रहेगी दोस्तों अगर पोपट होने से बसना है तो एटिट्यूद रखना बहुत जरूरी है तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो एक लाइक और यह वीडियो को सेयर जरूर करिएगा और अगर चैनल पर नए है तो चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लिजिए तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपको नेश्ट वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखेगा धन्यवाद